हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Class 11 chapter 7 ROTATIONAL MOTION के एक और सेशन में आप सबका स्वागत है। पहले एक काम कीजिए, ये जो टेबल दिख रहा है इसको आप नोट कर लीजिए बच्चों। मैंने पिछले सेशन में आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया के बारे में थोड़ा सा जानकारी दी। दो सेशन से हमारा मोमेंट ऑफ इनर्शिया ही चल रहा है। आज भी मोमेंट ऑफ इनर्शिया ही डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले ये चीज़ आप नोट कर लो पॉज करके, ठीक है। ये है बॉडी, ये एक्सिस कहाँ से पास हो रही है, ठीक है, ये आपको इंडिकेट करेगी कैसे। और ये है मोमेंट ऑफ इनर्शिया और ये है रेडियस ऑफ जायरेशन, ठीक है। ओके, देखो मैं इतना कर दे रहा हूँ। हाँ, ये रिंग का हो गया। ओके, अब डिस्क। ओके, चलिए, तो आप लोगों ने पॉज करके नोट कर लिया होगा। Okay, today we are going to learn two things, actually two theorems. One, theorem of parallel axis, theorem of parallel axis, और दूसरी theorem of perpendicular axis, theorem of perpendicular axis, ठीक है। दो थियरम ही आज हम लर्न करने वाले हैं, theorem of parallel axis and theorem of perpendicular axis. Okay, शुरू करते हैं। पहली थियरम कौन सी? THEOREM OF PARALLEL AXIS। चलो यहाँ आ जाओ। THEOREM OF PARALLEL AXIS। Okay, according to this theorem formula is I equal to ICM plus MD square, ठीक है। ये हो गई THEOREM OF PARALLEL AXIS। Very simple. कैसे देखें, फॉर एग्जांपल डायरेक्ट मैं एग्जांपल के तौर पे डायरेक्ट आपको समझा देता हूँ। ये रोड है, ठीक है, और ये उसका सीएम है। ओके, अगर हम एक्सिस यहाँ रखते हैं और सोचो कि रोड ऐसे रोटेट हो रहा है, तो मतलब कि ये जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगी इसके around, that will be the ICM, and what is the formula? M L square by twelve. Okay, लेकिन अगर रोड यहाँ पर, सॉरी, एक्सिस ऑफ रोटेशन यहाँ नहीं बल्कि एक्सिस ऑफ रोटेशन यहाँ है, ठीक है, इस डिस्टेंस पे। और आपको पूछा जाए कि यहाँ अगर रोटेट करेगा तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितनी आएगी, इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो कितना होगा, एल बाई टू होगा। तो ऐसा जब दिया जाए तो ऐसा, ऐसी जो, अ, मोमेंट ऑफ इनर्शिया फाइंड करनी है जहाँ पर एक्सिस सीएम से पास नहीं होती। Okay, this theorem is used, this theorem is used to find MI of body about that axis, about that axis, axis of rotation which does not pass through, which does not pass through CM of body. ठीक है, स्पेशली देखिए ये आई यहाँ पर ये एक्सिस वाले देखिए, is it passing through CM? No, CM is a here. So if you want to find out this moment of inertia, okay, then you can use this formula. Okay, I equal to ICM plus MD square. कैसे यूज करें देखिए, I equals to ICM. ICM means what? You have to draw one axis parallel. पहला आपका काम क्या होना चाहिए, first step, draw an axis parallel to given axis, parallel to given axis and should pass through, should pass through CM of body. Okay, कहने का मतलब क्या है, देखो ये एक्सिस हमें दी गई है ये, तो हमें एक ऐ-, ऐसी एक्सिस ड्रॉ करनी चाहिए जो सीएम से पास हो। चलो ये सीएम से पास हो और इससे पैरेलल हो, गिवन एक्सिस से क्या हो, पैरेलल, दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। Okay, then after second thing, measure perpendicular distance, measure perpendicular distance d between them and apply theorem. बस दो स्टेप का काम है बच्चों, और बार दो स्टेप का ही काम होगा। ठीक है, देखिए ये आई है। तो अब ये इन दोनों के बीच का जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो एल बाई टू है, तो इस एल बाई टू को ही हम क्या बोलेंगे बच्चों, डी। यहाँ पर आपको जो डी दिख रहा है ये डी। एंड, uh, एम, एम क्या है, मास। अभी आईसीएम का फॉर्मूला हमें जो ये एक्सिस है उसके पर जो क्या मिला, M L square by twelve plus <coughs> इसका मास कितना है एम, तो मास हमने रख दिया एम, और डी, तो डी का स्क्वायर, अभी डी यहाँ पर कितना है एल बाई टू, तो यहाँ पर आप क्या रख दो L by two, L by two का square. Okay, so let's calculate it, M L square by twelve plus M L square by four. Okay, चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो क्या कॉमन निकलता है, M L square by four common निकलेगा। So here it will be one by three plus one. So if you apply the value M L square by four into यहाँ पर थ्री प्लस वन तो फोर बाई थ्री, तो ये कट हो गया। So what answer we get here, I is equals to M L square by three. Okay, और अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया चाहिए, सॉरी रेडियस ऑफ जायरेशन, तो जैसा कि हमने पहले बोला था कि एम को उड़ा दो, एम को उड़ा दिया, बचा क्या एल स्क्वायर बाई थ्री, उसका स्क्वायर रूट ले लो, तो एल का, एल स्क्वायर का स्क्वायर रूट क्या होगा एल, और थ्री का क्या होगा root three. So what will be the K, L upon root three. ठीक, ओके, चलिए एक एग्जांपल और देखते हैं। ये जो है रोड, ठीक है, वो, अ, उसकी लेंथ है, सोचिए उसकी लेंथ टेन मीटर लेते हैं, कितनी ले लेते हैं टेन मीटर, ठीक है, और मास लेते हैं फोर किलोग्राम। ओके ओके, यहाँ पर हमें एक एक्सिस दी गई है और हमें क्या पूछा है, find moment of inertia about this, और यहाँ से उसका डिस्टेंस है वन मीटर। कितना डिस्टेंस है, वन मीटर। ओके, सबसे पहला स्टेप आपका क्या होना चाहिए, जैसा कि हमने बोला है, सबसे पहला स्टेप आपका ये होना चाहिए कि इस रोड का सीएम कहाँ पर है, यहाँ पर, उससे पास होने वाली एक एक्सिस ड्रॉ करो। ठीक है, सिर्फ ऐसा इमेजिन करो एक्सिस। फिर दूसरा पैरेलल होनी चाहिए, तो इसको पैरेलल तो अब ड्रॉ करो, हो गई पैरेलल। ओके, तो अब यहाँ पर जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगी ये आईसीएम, ये क्या है बच्चों, M L square by twelve, M L square by twelve है। ओके, समझ में आया अच्छी तरीके से। वहां पर एल क्या है, एल इज द लेंथ, ये हो गई आईसीएम। और ये क्या हो गया, इन दोनों के बीच का distance. What is the distance? अभी देखो सीएम कहाँ पर है बच्चों, सेंटर में है। So this distance total will be the 5 and this is a 1. So what this distance will be, this distance will be 4 meter. Okay, so you can say I equals to ICM plus MD square. Now what is the formula for the ICM? ML square by 12 plus MD square. Okay, so it is equals to M. What is the M? 4. Length, what is the length? Total length 10. So square of the 10 is the 100. ML square by 12. So here it will be 12 plus MD square. What is the mass? 4 kilogram. Okay, into D. Now D is what? D is a 4. So you can say here 4 square. So this is a 400 upon 12 plus here 4 4 the 16, 16 4 the 64. So if you solve it, 400 upon 12, 400 upon 12, your answer will be 33.33 plus 64, so 97.33. What will be the answer? 97.33. That will be the moment of inertia, kilogram meter square. And if it is asked K, then what you have to do? You have to divide 97.33 by mass. What is the mass? 4, and under root. So 97.33 divided by 4, so you will get under root 24.33, under root 24.33. Okay, and answer of the K will be 4.93 meter. Radius of gyration K will be equals to 4.93 meter. Is that clear to you? Okay, in this way easily you can find out moment of inertia. Okay, using, using what? Using parallel axis theorem. Okay, देखो कोई भी आपको दिया हो आप इजीली फाइंड कर सकते हो। देखो एक और एग्जांपल आपको दूं तो आपको और अच्छा लगेगा। This is a disc. Okay, डिस्क और ये है सीएम उसका, ठीक है। हमें यहाँ पर एक एक्सिस दी है आई, हमें उसका जो यहाँ पर अगर इस डिस्क के, इस एक्सिस ऑफ रोटेशन के अराउंड अगर ये डिस्क रोटेट होती है तो आई कितना है हमें फाइंड करने को बोला है। ये जो है ऑब्वियस, ये डिस्टेंस कितना होगा बच्चों, ये डिस्टेंस होगा आर, और ये जो होगा ये क्या होगा आई सी एम। चलो कर सकते हो, ट्राई करो। चलो बच्चों पहले ये डिस्क है बच्चों, ये क्या है डिस्क। तो I equals to I C M plus M D square. I C M देखो, सी एम ये जो है आई सी एम आपको कहाँ से मिलेगा, तो ये जो ऊपर टेबल मैंने दे रखा है ये वाला, ये जो सारी वैल्यू है ना, ये किसकी वैल्यू है बच्चों, ये है आई सी एम की वैल्यू, ठीक है, भूलना मत, किसकी वैल्यू है आई सी एम की। Okay, so this is the disc, so I know the what is formula for ICM. ICM is the mr square by 2 and mass is the m, and here this r is the d, yes or no, this is the distance between the axis, parallel axis के बीच में distance कितना है d, and how much it is r, so here I will write r. So what you can say, mr square by 2 plus mr square, so you can directly write 3 by 2 mr square. Your calculation become much easy students, आपका कैलकुलेशन बहुत इजी हो जाएगा ऐसी मतलब कि थ्योरम की वजह से, ठीक है। तो जिसकी वजह से आप इजीली फाइंड कर सकते हो कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितनी होगी, ठीक है। समझ में आया कि नहीं आपको अच्छे तरीके से? हाँ ओके। तो इस तरह हम इस पैरेलल एक्सिस थ्योरम को यूज कर सकते हैं। चलो एक और एग्जांपल आपको दूं तो आपको और अच्छा लगेगा। चलिए ट्राई करता हूं कि आपको समझ में आए, ज़्यादा समझ में आए, ठीक है। सोचो <sighs> कि यही डिस्क है, यही क्या है डिस्क, ठीक है। लेकिन अब एक्सिस ऑफ रोटेशन कुछ ऐसे, उसके प्लेन के पैरेलल, और बॉडी ऐसे रोटेट हो रही है, और हमें पूछा है कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया फाइंड करो, इसका मास एम है और रेडियस are है। तो बच्चों सबसे पहले आपको एक एक्सिस इमेजिन करनी है, जैसा कि मैंने बोला था, वो एक्सिस कहाँ से पास होनी चाहिए और वो कैसी होनी चाहिए। वो एक्सिस सी एम से पास होनी चाहिए और इससे पर सॉरी पैरेलल होनी चाहिए। तो पैरेलल मतलब कि ऐसी हो गई, और ये क्या है सी एम। अब बॉडी इसके अराउंड घूमेगी तो जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगा उसको हम क्या बोलेंगे आई सी एम। बच्चों जो हमने डिराइव किया था, मतलब कि जो अगले एग्जाम्पल में हमने यूज किया था, that is M R square by two, ये हमने डिराइव किया था। This axis is a perpendicular to the surface of disc, see very carefully. And what about this, this axis is a parallel. देखो ये पैरेलल है, अच्छी तरीके से देखो, तो इसका आई सी एम होता है M R square by four. कितना होता है बच्चों? M R square by four. Okay, तो ये आपको पता होना चाहिए आई सी एम कितना, M R square by four. इसलिए तो मैंने पहले टेबल दिया, टेबल को ऐसा लगे तो पाँच छह बार देख लो, अच्छी तरीके से आपको याद हो जाएगा। ठीक है, अब चलो आई सी एम आई फाइंड करें तो आई का फॉर्मूला क्या है, हमने जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले देखा, I is equals to I C M plus M D square. अभी आई सी एम कितना, M R square by four plus mass, and what is the distance, ये डिस्टेंस कितना होगा बच्चों, ये डिस्टेंस are ही होगा, आर इक्वल टू डी, मतलब कि हम यहाँ पर आर स्क्वायर लिख सकते हैं। ठीक है, so what will be the I, M R square by four plus M R square, so it will be five by four M R square. Okay, and if it is asked about the radius of gyration, then radius of gyration देखो एम को उड़ाओ तो बचा फाइव बाई फोर और उसका अंडर रूट, तो अंडर रूट फाइव और फोर का under root two, R square का आर, तो ये हो गया हमारा के। के is equals to क्या होता है बच्चों, under root I upon M. क्यों? क्योंकि हमने ऐसा डिराइव किया था I is equals to M K square, because I equal to M K square, आप ऐसा बोल सकते हो। ठीक है, तो चलो मुझे ऐसा लगता है कि आपको शायद थोड़ा-थोड़ा ये समझ में आ गया कौन सा THEOREM OF PARALLEL AXIS। Okay, अब ट्राई करते हैं दूसरा जो थियरम है उसको समझने की, जिसका नाम है THEOREM OF, THEOREM OF PERPENDICULAR AXIS। बच्चों ये जो स्टेटमेंट मैं जो दे रहा हूँ, मतलब कि पे-, पे-, पैरेलल एक्सिस का जो I equal to I C M plus M D square और इसका जो दे रहा हूँ उसके प्रूफ की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, देखो एक कैसा, चलो एक डिस्क ही कंसीडर करते हैं। क्या कंसीडर करते हैं बच्चों, डिस्क। ठीक है, मैंने क्या कंसीडर किया अच्छे तरीके से देखो, I have considered a disc. Okay, अभी एक एक्सिस ऐसी है जो कि उसको परपेंडिकुलर है उसके प्लेन को, इस एक्सिस का नाम मैं देता हूँ वन। ठीक है, एक एक्सिस ऐसी है जो यहीं से पास हो रही हो लेकिन जो इस प्लेन में हो, इस एक्सिस का नाम दे रहा हूँ टू। दोनों एक्सिस के बीच में डिफरेंस पता चला। पहली एक्सिस जो है axis one, it is perpendicular to the surface. Axis one जो है, axis one, what is axis one, uh, means how it is, what is the sense, perpendicular to surface, perpendicular to surface. अभी एक्सिस टू जो है वो क्या है, parallel to surface, तो ये तो ऑब्वियस हो गया कि टू और वन एक दूसरे को कैसे है, परपेंडिकुलर। अब तीसरी एक्सिस जो हमें चूज करनी है बच्चों, यहाँ पर तीन एक्सिस होगी, वो तीसरी एक्सिस प्लेन में ही होनी चाहिए। Third axis should be in the plane. सबसे पहले तो ये सा third axis should be in plane, मतलब कि जो दूसरी है ना पैरेलल टू प्लेन, इस तरह third axis should be in plane, ठीक है। एज वेल एज, अब दूसरी कंडीशन सुनो, as well as it should be perpendicular to axis two. दो नंबर की एक्सिस है उसको भी परपेंडिकुलर होनी चाहिए। इन शॉर्ट अगर मैं बोलूँ ना बच्चों तो ये एक्स वाई और जेड एक्सिस ऐसा, ठीक है। तो तीसरी जो एक्सिस है वो ये एक्सिस होगी, ठीक, ये है axis number three. Axis number one के अराउंड अगर बॉडी रोटेट करती है तो उसकी मोमेंट ऑफ इनर्शिया सोचो कितनी है, I one. सोचो एक्सिस टू के अराउंड अगर बॉडी रोटेट करती है तो सोचो कि उसकी मोमेंट ऑफ इनर्शिया कब कि, तब कितनी है, आई टू। और एक्सिस थ्री के अराउंड जब बॉडी रोटेट करती है तब उसकी मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितनी है, I three. तो आप क्या कर सकते हो, therefore, uh, I one, I one is equals to I two plus I three. याद रहे I one equal to I two plus I three, ठीक है। ऐसे प्लीज बिल्कुल मत याद रखना कि one is equal to two plus three, नहीं। ये जो है एक्सिस, ये एक्सिस कौन सी है, perpendicular to plane, perpendicular to plane. इस एक्सिस के अराउंड मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होगी वो कितनी होगी, moment of inertia about the two axis, okay, and their addition, and the two axis should be in the plane of the disc, and second that they should perpendicular to each other, they should perpendicular. देखो मैं अगर ऐसा चूज करूं कि, आ, आई टू कुछ इस तरह होगी, सो, सोचो कि axis number two, axis number two अगर कुछ इस तरह है तो एक्सिस नंबर थ्री कहाँ पर होनी चाहिए, उसको परपेंडिकुलर होनी चाहिए, यस, ये टू और ये थ्री, ये टू और ये थ्री, ठीक है, दोनों आई टू और I three आप कैसे भी ड्रॉ करो, ठीक है। अगर सोचो कि हम ऊपर से देख रहे हो, सोचो यहाँ पर आपको अच्छी तरीके से और पता चलेगा। सोचो कि ये डिस्क है तो इसको मैं एग्जैक्टली सर्कल जैसे ड्रॉ करने के ट्राई करूंगा। एक एक्सिस जो कि बाहर निकल रही है, हमारी ओर आ रही है, वो है वन नंबर की एक्सिस जिसको मैं ड्रॉ नहीं करूंगा। अभी टू और थ्री को है तो मैं टू वाली एक्सिस जैसे, जैसे मैं ये ड्रॉ कर रहा हूँ, this is axis number two, then this will be, this will be axis number three. तो ऐसा कंपलसरी नहीं है कि टू और थ्री ऐसे ही होने चाहिए, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं टू को कुछ इस तरह ड्रॉ करता हूँ, देखना टू, तो थ्री कैसे आएगी, ऐसे। चलो आपको क्या समझ में आया, क्या कंडीशन होनी चाहिए? Two and three, okay, axis in plane, axis in plane may be anywhere, may be anywhere in plane, कहीं भी हो सकती है, but they should be, but they should be perpendicular to each other, perpendicular to each other, they should be perpendicular to each other. याद रहे अच्छी तरीके से, ठीक है, इसको भूलना मत। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं एक आपको बोलूँ कि ये जो प्लेन है, ठीक है, ये जो एक्सिस है इसके अराउंड, और ये जो एक्सिस है इसके अराउंड, ठीक है, घूमे अगर बॉडी, और ये जो एक्सिस है इसके अराउंड अगर बॉडी घूमे, ठीक है, तो सोचो कि ये अगर है आ, आई अल्फा, क्या है आई अल्फा, ये अगर सोचो है आई बीटा, और ये है सोचो आई गामा, सोचो ऐसा मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो आपको मैं रिलेशन देता हूँ, I alpha is equals to I beta plus I gamma, I beta is equals to I alpha plus I gamma, and I gamma is equals to I alpha plus I beta. <coughs> तो इन तीनों में से कोई एक रिलेशन सही है, कौन सा रिलेशन सही है ये आपको चूज करना है, ठीक है। क्या आपने चूज कर लिया कौन सा रिलेशन सही है? पॉज करके देखो अच्छे तरीके से बच्चों। डायरेक्टली अल्फा बीटा गामा है तो alpha equal to beta plus gamma ऐसा हो, ऐसा कंपलसरी नहीं है, हो भी सकता है, देखो मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन हर बार ऐसा हो ऐसा कंपलसरी नहीं। अच्छा, क्या आपने देखा अच्छे तरीके से? तो बीटा वाली जो है ना ये परपेंडिकुलर है, जो भी सरफेस का परपेंडिकुलर हो ना, वो लेफ्ट हैंड साइड होनी चाहिए। तो कहने का मतलब कौन सा रिलेशन सही है, ये वाला I beta is equals to I alpha plus I gamma. Okay, समझ में आया? देखो फॉर एग्जांपल कोई एक प्लेन है, ठीक है, जिसके अराउंड ये वाली अगर रोटेट करे तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया सोचो है 50 किलोग्राम मीटर स्क्वायर, कितनी है 50 किलोग्राम मीटर स्क्वायर। ओके, और यहाँ पर अगर रोटेट करे तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है 10 किलोग्राम मीटर स्क्वायर। तो इस एक्सिस के अराउंड जब रोटेट करेगी तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितनी होगी? तो बहुत सिंपल है बच्चों, ये परपेंडिकुलर वाली है ना, इसलिए आप क्या बोल सकते हो 50 is equals to 10 plus I, इन दोनों को प्लस कर दो, ये दोनों एक दूसरे को क्या होनी चाहिए, परपेंडिकुलर होनी चाहिए। ओके, तो 50 प्लस 10 इक्वल टू आई, तो ये क्या हो गया 40, 40 is equals to I, therefore what you get, I is equals to 40 kilogram metre square. समझ में आया अच्छी तरीके से आपको? ओके, देखो क्या है कि ऐसा कुछ अगर दिया हो कि ये जो, उम, क्या मैं बोलूँ, अच्छा चलो ये डिस्क ही ले लेता हूँ, डिस्क, ठीक है, इसके around, around moment of inertia है कितनी, M R square by two, ठीक है, ये डिस्क, तो फाइंड करो इसके अराउंड मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितनी होगी, ठीक है। ऐसा अगर आपको क्वेश्चन दिया है जहाँ पर इस डिस्क का मास कितना है एम और इसकी रेडियस कितनी है आर, तो कैसे करोगे? तो सबसे पहले तो बच्चों ये जो है ये फाइंड करने के लिए आपको पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगानी होगी कि यहाँ पर उसका सी एम है तो ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितनी होगी। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ये आई सी एम कितना होगा। अभी हमें ये आई सी एम भी नहीं पता है और ये भी नहीं पता है, तो कैसे लगाए पता, ठीक है। तो आइए पहले ये पहला, पहला स्टेप करते हैं कि आई सी एम को पता लगाते हैं। अभी आई सी एम को कैसे पता लगाएँगे, तो देखो ये जो डिस्क है, ठीक है, ये जो देश है मेरा, ऐसा नहीं, ये डिस्क हमारी है, तो यहाँ पर जो गया वो क्या था, M R square by two, ठीक है, ये था आई सी एम पर किसका, परपेंडिकुलर वाले का, ठीक है। हम अब इसको दो पार्ट में, सॉरी मतलब कि दो एक्सिस ऐसे ड्रॉ करना कर रहा हूँ मैं, अब दोनों एक दूसरे को क्या होनी चाहिए, परपेंडिकुलर। अभी देखो ये जो पहली वाली एक्सिस है ये एक्सिस नंबर वन और ये है axis number two. So what we can say, M R square by two is equals to, we can say I one plus I two. Can we? Yes, we can say like that. But अभी देखो ये जो एक्सिस नंबर वन है वो इस डिस्क को इक्वली दो पार्ट में डिवाइड कर रही है कि नहीं, और ये एक्सिस नंबर टू है वो भी इस डिस्क को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रही है। तो इसका मतलब क्या है, here I one equals to I two equals to I, मतलब कि दोनों सेम है से, ठीक है, आई, आई मैंने ऐसा बोल दिया। तो इसका मतलब क्या हुआ बच्चों कि M R square by two is equals to I plus I, ऐसा हो गया। और आई प्लस आई का मतलब क्या हुआ, टू हुआ, टू आई हुआ। Therefore what you can say, two I is equals to M R square by two. So I is equals to what you can say, I is equals to you can say M R square by four. Students, you can say I equal to M R square by 4. So now we got that yes, this moment of inertia, this moment of ICM is equals to how much? M R square by 4. Okay. So once you got this moment of inertia, now you can use, if this radius is the R. Now you can use parallel axis theorem. What is the formula? I equals to ICM plus MD square. यहाँ पर मैं I dash ले लेता हूँ ताकि वो I है ना। तो ये ICM कितना आया बच्चों, M R square by four. हमेशा याद रहे ये ICM कौन सी एक्सिस के अराउंड होना चाहिए, the axis which is passing through CM. Okay, not only passing through the CM but also parallel to the given axis. ये एक्सिस हमें गिवन है, सिर्फ ये एक्सिस हमें गिवन है, इसके अराउंड हमें फाइंड करना है। तो इसको पैरेलल ये वाली हुई, तो इसको पैरेलल ये वाली हुई, तो ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमें करनी होगी, ठीक है। ये भी ICM है, ये भी ICM है, लेकिन यहाँ पर ये क्या है, ये परपेंडिकुलर टू सरफेस है, और ये क्या है, पैरेलल टू सरफेस। और जो गिवन एक्सिस है वो भी क्या है, पैरेलल टू सरफेस है। तो इसका मतलब हमें पैरेलल टू सरफेस वाली ICM यहाँ पे लिखनी होगी। और मास m, डिस्टेंस क्या है, r. So what is that, r square. So we will get answer five by four M R square. Okay, by using this theorem easily you can calculate many complex calculation. Okay, so this is about uh, parallel axis and perpendicular axis theorem to find out the moment of inertia. Okay, thank you and namaskar.